tirhut snaatak chunaav में भी लगता है कि tejashwi yadav को tejashwi yadav, लालू यादव ये चुनाव जो हारते हैं उस हार से सबक जो चीज समाज में मुद्दा उठाना चाहिए, ये सेम लगता है राहुल गांधी के साथ गठबंधन में रहते रहते राहुल का भी असर पड़ने लगा है tejashwi yadav.
मुँह खानी पड़ेगी। लेते ही नहीं। RJD बस
ये सोच रही है RJD इतने पक्के है, इतना कॉन्फिडेंस है कि इस बार tirhut स्नातक में तो मेरा डंका बजेगा ही। RJD बस इतने आश्वस्त है कि हम तो जीतेंगे ही जीतेंगे। हाय, मैं रोशन और आप देख रहे हैं Rauni Times. Rauni Times में आपका स्वागत है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ अभी tirhut snaatak chunaav की, जहां पे एक तरफ एनडीए गठबंधन कैंडिडेट है अभिषेक झा, तो दूसरी तरफ है इंडिया गठबंधन कैंडिडेट गोपी किशन, तीसरी तरफ है जन सुराज के कैंडिडेट, तो चौथी तरफ है निर्दलीय। तो tirhut snaatak chunaav में टोटल 18 कैंडिडेट है। इनका वोटिंग है 5 दिसंबर को और रिजल्ट है 9 दिसंबर को। ये तो फाइनल पता 9 दिसंबर को ही चलेगा, लेकिन जो खबर आ रही है, जो फील्डिंग हो रही है, उस हिसाब से कहीं ना कहीं tirhut snaatak chunaav में भी लगता है कि tejashwi yadav को मुंह खानी पड़ेगी, क्योंकि tejashwi yadav, लालू यादव ये चुनाव जो हारते हैं उस हार से सबक लेते ही नहीं है। सबक लेने के बजाय उल्टा उलूल जुलूल की बातें करते हैं। जो चीज, जिस चीज पे फोकस करना चाहिए, जिस जो चीज समाज में मुद्दा उठाना चाहिए, ये सेम लगता है राहुल गांधी के साथ गठबंधन में रहते रहते राहुल का भी असर पड़ने लगा है tejashwi yadav, लालू यादव जी पे। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं बता रहा हूं आपको। देश में आम लोगों का मुद्दा क्या है, उसका कपड़ा, खाना पीना, उस पे आवाज नहीं उठाते। गली नली में कहाँ भ्रष्टाचार है उस पे राहुल गांधी कभी आवाज नहीं उठाते हैं। वो जाते हैं अडानी को कभी घेरने, तो कभी मुकेश अंबानी को घेरने जाते हैं। कहीं ना कहीं ये सब कोई मुद्दा नहीं है। इस, इससे अडानी से गरीबों सबको कोई लेना देना नहीं है, बस उसे दो वक्त की रोटी चाहिए। और ये अडानी, मुकेश अंबानी, ये सब करने से राहुल गांधी की आज देख रहे हैं कांग्रेस की हालत कहाँ गई है, किस स्तर पे चली गई है, बस से बदतर हालत हो गई है। जो अपने दम पे कहीं एक आध राज्य छोड़ दीजिए तो अपने दम पे उस, और वही कांग्रेस के साथ गठबंधन में रहते रहते कुछ उनके जो साथी है उन पे भी वही असर पड़ने लगा है। जो रियलिटी जमीनी हकीकत है, लोगों, आम लोगों को क्या चाहिए, आखिर आम लोग क्यों RJD के तरफ रुझान नहीं कर रहे हैं, क्यों RJD के लोग वोट देना पसंद नहीं करते हैं, इस पे वो सोचने विचारने के बजाय बस अपने ही दुनिया में लगी रहती है RJD. ये जुबान है और ऊपर वाले ने जुबान दिया है तो आप कुछ भी बोल सकते हैं कि हम मुख्यमंत्री बनेंगे, ये बनेंगे, वो बनेंगे, लेकिन जमीनी जो धरातल पे वैसा कोई काम ही नहीं है।
अब तिरहुत स्नातक के सब अपने अपने प्रचार में लगे हैं। RJD बस ये सोच रही है, RJD इतने पक्के है, इतना कॉन्फिडेंस है कि इस बार तिरहुत स्नातक में तो मेरा डंका बजेगा ही। RJD बस इतने आश्वस्त है कि हम तो जीतेंगे ही जीतेंगे, लेकिन ये भ्रम है उसका, कहीं दूर दूर तक वो जीतने वाले नहीं है। ये मैं रियलिटी क्यों बता रहा हूँ, वो जमीनी फील्ड, जमीनी हकीकत कुछ ऐसा नहीं कर रहे हैं। बस जाते हैं चार नेता है जिसके पास खुद वोट नहीं है ना उस वो वोट दे सकते हैं स्नातक वाले, जो स्नातक पास नहीं है वो सब उसके सभा रैली में आते हैं। और उनको RJD के मन में बस एक ही चीज बैठा हुआ है कि अरे यार हम तो एक तरफा इसलिए जीतेंगे क्योंकि आपने देखा कि sitamarhi के जो सांसद बने, जो तिरहुत स्नातक के एमएलसी विधान परिषद रहे देवेश चंद्र ठाकुर ने कैसे सांसद बनने के बाद अनर्गल बयान दिया था कि मैं मुस्लिम यादव कुशवाहा का काम नहीं करूंगा, तो इसीलिए लोगों में गुस्सा है, आक्रोश है। RJD यही सोच के बैठा है कि लोग तो हमें ही वोट करेंगे, यानी उसके जो कैंडिडेट है गोपी किशन उसी को वोट करेंगे। तो ये भ्रम है RJD वालों के लिए, ये भ्रम में ना रहे tejashwi yadav, ये RJD के नेता इस भ्रम में ना रहे। इस वोटिंग में हर कोई वोट नहीं दे सकता है, आप लोगों को भी पता है कि जो बीए पास है वही वोट दे सकता है और जिसका उस लिस्ट में नाम होगा। और सबसे ज्यादा नाम किसका है सभी को पता है, सबसे ज्यादा पढ़ा किस समाज से है सबको पता है। और फाइनली जो अभी की जो दशा दिशा जो अभी जो राइट now वर्तमान में जो चल रहा है, वो लगता है जो था इससे पहले पद पे उसी के कैंडिडेट जीतने वाले हैं। क्योंकि भैया यहाँ तो इसी में रह के बड़ी बड़ी दावे करना, हाँ tejashwi yadav जीत रहा है, उसका कैंडिडेट जीत रहा है, मुझे लगता है कि tejashwi yadav के जो आसपास रहते हैं कहीं ना कहीं वही उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। पता नहीं कौन सलाहकार है tejashwi yadav, कौन सलाह देता है ऐसे ऐसे कि आप तो एक तरफा जीत रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, और जब रिजल्ट आता है तो क्या होता है बाकी आप सब लोग के सामने ही है। बस जो जमीनी हकीकत बातें हैं, जो धरातल की बातें हैं, मैं अपना पेश करता हूं। अब सामने वाला को अगर बुरा लगे तो खैर कोई बात नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं उसको भी पता है कि कहाँ हम में कमी है, कहाँ चूक है। ये RJD के जो नेता है वो अच्छी तरह भी जानते हैं और जो RJD के बड़े नेता है वो भी जानते हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि उनको तो जीतना है नहीं, उनको तो आप बन ही गया टारगेट कि भैया हमेशा विपक्ष में बैठना है। विशेष आप लोगों का क्या कमेंट राय विचार है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और आप लोगों को क्या लगता है tirhut snaatak chunaav में कौन जीतेगा, सो प्लीज आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, देखते रहिए Rauni Times.